डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। आइए हम इन प्रश्नों पर विचार करें। दस भागित दो गुणित पाँच, इसको सरल करने पर दो हल प्राप्त होते हैं, पच्चीस और एक। ऐसा क्यों? पुनः दूसरे प्रश्न पर विचार करें। नौ भागित तीन छोटा कोष्टक दो धन एक, इसके भी दो हल मिलते हैं, नौ और एक। ऐसा क्यों? इन दोनों में से कोई एक आंसर सही है। इसको सरल करने के लिए हम बोडमास नियम पर विचार करते हैं। यहाँ बी से ब्रैकेट कोष्टक, तो सबसे पहले यहाँ पे रेखांकित भाग को हल करना है, उसके बाद हम छोटा कोष्टक को हल करेंगे, इसके बाद हम सर्पिल आकार का या मंझला कोष्टक हल करेंगे और इसके बाद बड़ा कोष्टक हम सरल करेंगे। अब यहाँ से ओ, बोडमास में ओ, ओ का अर्थ है ऑफ का, ऑर्डर पावर ऑफ, यानी गुणा करना है या करणी के चिन्ह को हल करना है या घात को हल करना है। अब डिवीजन की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है भाग देना। इसके पश्चात जो क्रिया करेंगे हम वो होगी मल्टीप्लिकेशन, गुणा करेंगे, और इसके बाद अगली क्रिया हम एडिशन, जोड़ने की क्रिया को करेंगे, और इसके पश्चात सब्सट्रैक्शन अर्थात घटाने की क्रिया को सरल करेंगे। आइए हम एक पुरानी कहावत पर विचार करते हैं। का करके पुनि भाग कर फिर गुण होई सुजान, ता पीछे धन ऋण करो भिन्न रीति है जान। तो का करके मतलब पहले ऑफ हल करना है, फिर पुनि भाग कर, फिर भाग को हल करना है, फिर गुण होई सुजान, फिर गुणा करना है, फिर ता पीछे धन, उसके बाद हमको धन को सरल करना है और फिर ऋण को सरल करना है, भिन्न रीति है जान। तो इस प्रकार से हम इसको सरल कर सकते हैं। इसके बाद हम देख रहे हैं यहाँ पे एक और कहावत लिखी गई है, का की क्रिया पीछे भाग तब गुणा तब जोड़ घटाओ। का की क्रिया, का की क्रिया को पहले करेंगे, फिर भाग की क्रिया को करना है, तब गुणा तब जोड़ घटाओ, फिर गुणा की क्रिया को करना है, उसके बाद जोड़ने की क्रिया करना है और फिर घटाने की क्रिया को हल करना है। इसके लिए हम एक छोटा सा एग्जाम्पल देख सकते हैं। चार का पंद्रह भागित तीन गुणित पाँच धन चार ऋण तीन, तो इसको हमें सरल करना है। इसका उपयोग करते हुए हम सरल कर सकते हैं। का की क्रिया पीछे भाग करना है, तो का की क्रिया पहले करेंगे। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे सरल करने पर चार का पंद्रह में गुणा करना होगा, तो पंद्रह चौक कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। इसके बाद हम इसको भाग की क्रिया करनी है, तो इसको इस तरीके से लिखते चलेंगे और फिर इसके बाद जब हम हल करेंगे इसको तो यहाँ पे भाग की क्रिया को संपन्न करना है, साठ में तीन का भाग देना है। भाग दे दें हम तीन से, तीन दूनी छः, तीन शून्य शून्य, तो यहाँ पे बचा बीस, बीस का पाँच में गुणा कर देंगे तो सौ हो जाएगा और सौ धन फिर लिखेंगे हम चार ऋण तीन। अब इसके बाद धन की क्रिया को संपन्न करना है यहाँ पे, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सौ में चार का योग करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ चार और उसमें से तीन को घटाएंगे, तीन को कम करेंगे और इस प्रकार से यहाँ पे एक सौ चार में से तीन को कम करने पर हमें सरल करने पर एक सौ एक प्राप्त हो जाता है। तो ये तो था एक Sarlikaran, सरल करने वाले प्रश्न जो कि बहुत ही सिंपल था, जिसमें का, भाग, गुणा, धन और ऋण के चिन्ह आ रहे थे, तो हमको ये समझना आवश्यक था कि किसको पहले हमें सरल करना है। इसके बाद हम आइए बात करते हैं प्रश्न क्रमांक एक की, जिसमें आप देख रहे हैं निम्न प्रश्नों को सरल कीजिए। तो इस प्रकार के प्रश्नों को हमको सरल करना है बोडमास के रूल का उपयोग करते हुए। तो सबसे पहले बोडमास का रूल क्या कहता है, सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करना। तो ब्रैकेट में छोटा ब्रैकेट, ये देख रहे हैं आप चिन्ह, तो इसको पहले सॉल्व करेंगे, बाकी को हम लिखते चलेंगे वैसे ही जैसा कि लिखा हुआ है, तो ये वैसा ही लिखा रहेगा। और ब्रैकेट के अंदर आप देख रहे हैं कि धन और ऋण का चिन्ह है, तो नियम के अनुसार पहले धन चिन्ह को सरल करना, तो दस और तीन तेरह हो जाएगा और ऋण दो लिखेंगे और इसके बाद हम ब्रैकेट को बंद कर देंगे। इसके बाद देखिए बोडमास का उपयोग आप पूरी तरह से आप ध्यानपूर्वक करेंगे तो यहाँ पे छोटा कोष्टक हल कर रहे हैं, उसमें घटाने का चिन्ह सरल करना है, तो तेरह में से दो घटा देंगे, कितना प्राप्त हो जाएगा, ग्यारह प्राप्त हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे ये हम लिख लिए। अब मंझला कोष्टक की बात हो रही है जिसमें दो धन ग्यारह लिखा हुआ है, तो इसको आप सरल करेंगे। तो ये सरल करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको मंझला कोष्टक सरल करेंगे तो बड़ा कोष्टक आपको लगाना होगा। मंझला कोष्टक सरल कर दीजिए, ग्यारह और दो तेरह हो गए, और इसको बंद कर दीजिए बड़ा कोष्टक। इसके बाद आप चार धन अट्ठारह में से तेरह घटाइए, अठारह में से तेरह घटाने पर कितना प्राप्त होता है, पाँच, और फिर इसको हम योग कर देंगे चार में पाँच का, तो कितना प्राप्त हो जाएगा, नौ। इस तरीके से आंसर क्या आएगा, नौ प्राप्त होगा। अब एक और क्वेश्चन समझते हैं हम। देखिए यहाँ पर बहत्तर ऋण बारह भागे तीन का दो धन अठारह ऋण छः भागे चार, तो यहाँ कोष्टक लगे हुए हैं, छोटा कोष्टक बड़ा कोष्टक, उनको भी हमें पढ़ना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर आप क्या करेंगे कि जो छोटा कोष्टक है उसको आप सरल कर लें। तो इस जो हमारा बोडमास का रूल है उसके अनुसार हम इसको सरल कर देते हैं। तो यहाँ पे बहत्तर और ऋण बारह भागित तीन और फिर लिखेंगे हम का दो धन 18 में से 6 घटा दीजिए तो यहाँ पे 12 प्राप्त हो जाएगा और भागित कितना हो जाएगा 4। अब आप इसको सरल करेंगे, यहाँ पे आपके पास कोष्टक नहीं बचा है, अब इसको छोड़ देंगे आप, आप कोष्टक की ओर ध्यान देंगे। तो कोष्टक में सबसे पहले रूल के अनुसार क्या कहते हैं हम, का को सरल करना है। तो यहाँ पे लिखेंगे बहत्तर ऋण बारह भागित तीन और यहाँ पे का अर्थात गुणा करना है दो का, और आप इसमें दो का गुणा कर देंगे, इसको वैसा ही लिखेंगे। और फिर इसके बाद आप क्या करेंगे, बहत्तर ऋण, यहाँ पे आप तीन का दो में गुणा करेंगे तो कितना प्राप्त होगा आपको, छः प्राप्त हो जाएगा। और इस प्रकार से आप छः प्राप्त कर लेंगे, बारह भागित चार। अब आप यहाँ पे इसी कोष्टक को सरल करेंगे तो बारह में छः का भाग देना पड़ेगा, क्योंकि घटाने से पहले आपको भाग देना है बोडमास के रूल के अनुसार। तो यहाँ पर बहत्तर, बारह में छः का भाग दीजिए, आप कितना प्राप्त होता है आपको, दो प्राप्त हो जाता है। और इस प्रकार से यहाँ पे बारह भागित चार लिखेंगे और बहत्तर में से दो घटा दीजिए तो यहाँ पे हमें सत्तर प्राप्त होगा और धन बारह भागित चार। अब देखिए यहाँ पे बारह भागित चार कर दीजिए, क्योंकि धन और भाग का चिन्ह आ रहे हैं तो आप यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है आपको। बोडमास के रूल के आधार पे पहले किसको सरल करेंगे, भाग के नियम, भाग को सरल करेंगे तो यहाँ पे बारह में चार का भाग दे देंगे तो कितना प्राप्त होगा आपको, बारह में चार का भाग देने पर तीन। और इस प्रकार से सत्तर में तीन का योग करेंगे तो आंसर कितना प्राप्त हो जाएगा, तिहत्तर। तो ये हमारे बोडमास के रूल का उपयोग आप देख रहे हैं ध्यानपूर्वक, बहुत ही आसानी से हम कर पाते हैं। अब आप सभी को तीसरा प्रश्न यहाँ पे दिया गया है, सैंतीस ऋण बड़ा कोष्ठक पाँच धन मंझला कोष्ठक अट्ठाईस ऋण छोटा कोष्ठक उन्नीस ऋण सात और फिर छोटा कोष्ठक बंद, मंझला कोष्ठक बंद, बड़ा कोष्ठक बंद। इस प्रश्न को आप सभी हल करेंगे और कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर देंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।